हाई, मेरा नाम सारिका है और मैं Safe and Happy Periods की पाउंडर हूँ ये हमारी छोटी सी पहल है समाज में लज्जा मुक्त, स्वस्त और सुरक्षित मासिक धन्दी ओर Lectures and Workshops के द्वारा हम छोटी लड़कियों और महिलाओं को Periods से जुड़े जरूरी पहलूओं पर जानकारी देते हैं Periods से जुड़ी परेशानिया और समाज में इस विशय पर चुप्पी को देखते हुए हमने इसके बारे में कुछ सकारात्म कदम उठाने का प्रयास किया है आज भी हमारे समाज में Periods को गंदगी और शर्म से जोड़ा जाता है जिसकी वज़े से लड़कियों में हीन भावना और आत्मविश्वास की कमी आती है सही जानकारी का अभाव, अंदवश्वास जैसी चीजें इस विशय पर और भी चुप्पी ला देती हैं जिसकी विज़े से कई बार कम उम्र में लड़कियां बीमारियों का शिकार हो जाती हैं हमें लगा कि बदलाव के लिए पहला कदम है महिलाओं से बातचीत करना जिससे वो अपने मन की बात कह सकें और सवाल पूछ पाएं और पीरियद्स को शर्म की नहीं बलकी समान की नजर से देखता हैं वर्क्शॉप में हम पीरियद्स से जुड़ी शर्म, हीन भावना, गलत जानकारियां साथ सफाई का महत्व और तरीके, पुराने रिवाज, सैनेटरी पैज का सही उपयोग और फेकने का सही तरीका जैसे पहलूओं पर बात करते हैं हमें ये भी लगा कि पीरियद्स में होने वाले दर्ड और तकलीफ की और भी ध्यान देना ज़रूरी है क्योंकि हर महिला कई सालों तक हर महीने चार से पांच दिन इस दर्ड से गुजरती है इसलिए हम वर्क्शॉप्स में कुछ ऐसे योगासन सिखाते हैं जिससे पीरियद्स के दर्ड और ठकान को थोड़ा कम किया जा सके साथ ही हमने बात की आज सानेटरी पैज के बढ़ते उपयोग से दूशित होता परियावरन, बीमारिया, चोक होते नदी नाले और इसके निवारन के कुछ उपायों के बारे में हाली में हमारी तीन ने स्वस्त मासिक धर्म पर नवी मुंबई म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के करीब 24 स्कूलों और 9 वार्ड ओफिसों में इस वर्क्शॉप को किया जिसमें 3000 से अधिक लड़किया, 1500 से अधिक महिला टीचर्स और 3500 से अधिक वार्ड की महिला करमचारियों को इसका लाब मिला हम उनके मन में छिपेट डर और जिजद को काफी हग तक निकाल पाए और उन्होंने हमसे खुल के वो सवाल पूछे जो वो हमेशा से पूछना चाहते थे हमारी टीम मुंबई में है और हमने मुंबई के साथ साथ धरमशाला, पालंपुर और कोटा राजस्थान में भी इस काम को किया जहां लोगों ने हमारी काफी मदद और सराहना ती आप भी हमारी मदद कर सकते हैं इस तरह के सेमिनार और वरक्शॉप हमारे लिए अरेंज करके आप अपना योगदान जोनेशन्स या वॉलेंटियर के रूप में या फिर लड़कियों को सानेटरी पाक्स डिस्टिब्यूट करने में भी दे सकते हैं आप हमारा फेस्बूक पेज सेफ एन हैपी पीरियद्स लाइक और शेयर कर सकते हैं और साथ ही इस वीडियो को भी आगे लोगों को फॉवर्ड कर सकते हैं धन्यवाद